दोस्तो पूरी दुनिया की तरह ही भारत भी कई सारे भूतिया हाइवेस का घर है यहाँ पे कई सारे ऐसे भूतिया हाइवेस हैं जिन में जाना किसी बुरे सपने से कम नहीं है आज मैं आपको कुछ ऐसी चुनिंदा हाइवेस के बारे में बताऊंगा जिसमें जाना अपने जान गवाने के बराबर है तो आए देखते हैं दोस्तों वो कौन से भूतिया हाइवेस है उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को कृपिया सबस्क्राइब कर ले और उसका साइड में बेल आइकन को भी दबा दे ताक कि आपको मेरे हर वीडियो का अपडेट मिलते रहे तो आए जानते हैं वो हाइवेस कौन से है कसरा घाट दोस्तों मुंबई नासिक हाइवे पे ये एक बहुती सुन्दर जगा है जहां हर ड्राइवर जाने की कोशिश करता है दोने तरफ हरी भरी वादिया किसी भी ड्राइवर को अपने तरफ आकरशित कर सकती है मगर सावधान कई लोगों का ये मानना है कि ये बहुती ज़्यादा भूतिया है दुस्तो बहुत सारे ऐसे ड्राइवर हैं जो रात के समय यहाँ पे सफर करते हैं और उन्होंने ये दावा किया है कि उन्होंने पेड़ पे एक सरकटी औरत का भूत देखा है अगर आप उसके तरफ देखते हैं तो आपका एक्सिडेंट होना निश्य है ऐसा इस जगह पे माना जाता है सत्या मंगलम वाइड लाइब सेंचुरी कोरिडोर NH209 का एक हिस्सा होने के वज़े से ये कई घने जंगलों से घिरा हुआ है और ये जंगल विरपन जैसे खतरनाक डाको के लिए भी मशूर था दोस्तों बहुत सारे लोकल और यहाँ पे ट्राविलर्स ये मानते हैं कि ये एक भूतिया जगा है बहुत से लोगों ने ये दावा किया है कि उन्हें यहाँ से चीखनी की आवाजे सुनाई दी है साथी साथ उन्होंने हावा में लाल्टेन को भी तेरते हुए देखा है उसके अलावा उन्हें यहाँ पे नकरात्मक उर्जा भी महसूस हुई है बहुत से लोग ये मानते हैं कि ये विरपन की आत्मा है जो की इस जगा पे मरी थी दिल्ली जैपूर हाइवे दोस्तो अगर आप जैपूर जाने की प्लानिंग कर रहे हो तो जाहिर से बात है आपको ये रूट भी मिलेगा अगर आप इस रूट से जाते हैं तो ये तो पक्का है कि आपको भानगर किले को पार करके ही जाना पड़ेगा जो की भारत की सबसे भूतिया जगां में से एक माना जाता है दोस्तो अगर आप मुंबई से गोवा जाने की प्लानिंग में है तो आपको ये हाइवे तो कभी नहीं लेना चाहिए खास कर रात के टाइम पे आपको इस हाइवे पे गाड़ी बिल्कुल नहीं चलानी चाहिए बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये जगा भूतिया है क्योंकि यहाँ पे एक अंजान वेक्ती आपकी गाड़ी को रोकने की कोशिश करेगा अगर आप उसके सामने गाड़ी नहीं रोकते हैं तो बाद में आपकी गाड़ी आगे जाके एक बहुत ही बड़े एक्सिडेंट का शिकार हो जाएगी इस्ट कोश्ट रोड दोस्तो अगर आप चन्ने से पुरुजरी जाना जाते हैं तो ये हाइवे आपके लिए बहुत ही बहतरीन है लेकिन दोस्तो आपको रात होने के बाद यहाँ पे नहीं आना चाहिए क्योंकि कई यहाँ पे ड्राइवरों का मानना है कि उन्हें यहाँ पे सफेज साड़ी में एक औरत दिखती है जो कि उनका ध्यान भटाती है अगर आप उसके ध्यान से भटक गए तो आगे जाके आपका एक मेजर एक्सिडेंट होना पका है उसके अलावा बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे नकरात्मक सक्तियों को भी महसूस किया है जैसे अचानक से तापमान का बढ़ या कम जाना तो दोस्तों ये थे कुछ भूतिया हाईवे हमारे भारत के आपको ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा साथी साथ अगर आप इसी तरीके के वीडियो को मिस नहीं करना चाते तो क्रिपय मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले आपने मुझे अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद